बहादुरी, पागलपन, जिन्दगी और मौत इन शब्दों के माइने नहीं रह जाते जब आप प्रेम में होते हैं कुछ प्रेम करते हैं किसी व्यक्ती से, किसी वस्तू से, किसी सपने से और कुछ करते हैं अपने वतन से वो मौत की हाथों में हाथे डाल कर जंग के मैदान में उतरता था लक्ष मात्रे भूमी की रक्षा मैं सुनाता हूँ आपको एक ऐसे ही जावास पारा कमांडो की कहानी ये कहानी है लांस नायक मोहनात गोस्वामी की 22 अगस्त 2015 की रात क्याप्टन दीपेश महरा की अगवाई में पारा स्पेशल फोर्सिस की एक टीम खुर्मुर गाउं में घात लगा कर बैटी थी खुर्मुर नौर्थ कश्मीर के हन्वारा डिस्टिक का एक गाउं क्याप्टन दीपेश और उनकी टीम को इंटेलिजेंस मिली थी कि उस जगह तीन टेरिस्ट लोसी को क्रॉस कर आने वाले छे टेरिस्ट को रिसीव करने आने वाले हैं टीम को अचानक तीन परचाईया दिखी तीन लोग हाथों में के 47 और कंधों पे भारी बैक्स लिए उनकी और बढ़ रहे थे टीम के पास नाइट विजन कैमराज थे पर जंगल इतना गहरा था कि कुछ ठीक ठाक दिखाई नहीं दे रहा था Special Forces को ये strict instructions होते हैं कि बिना confirmation कि सामने वाला कहीं कोई civilian या आर्मी की दूसरी unit का जवान तो नहीं उन पर गोली नहीं चला सकते इसके लिए Special Forces को challenge protocol को follow करना होता है जिसके तहट उन्हें सामने वाले suspects को चिला कर उनकी identity पूछनी होती है ये Special Forces के operation का एक बड़ा dangerous protocol है क्योंकि इससे Special Forces के cover blow हो जाते है squad और उन terrorist की दूरी 10 minute की रही होगी जब squad ने उन तीन लोगों को आवाज लगाई उन तीनों terrorist ने team के direction में लगतार firing शुरू कर दी एक गोली captain महरा को आकर लगी पर अंधेरे में पता नहीं चल पा रहा था कि injury कितनी serious है जब हानवारा में ये लड़ाई चल रही थी ठीक उसी वक्त Special Forces के उदंपूर headquarters में चार पैरा कमांडोस अपने mission के लिए तयार हो रहे थे इस team के चार लोगों में से दो लोग थे लांस नाइक मोहनाद गोस्वामी और मेजर अनुराग कुमार चार लोगों की वो team अपनी गाड़ी में देर रात निकली ही थी तब ही उनके wireless पर एक message आया मेरा सहब को लग गई ये message खुरमुर से था लांस नाइक मोहनाद गोस्वामी ने अपने साथियों से कहा मेरा सहब खायल हो गए हैं वही पर तुरंट चलते हैं मेजर कुमार जो कि इस ग्रूप के लीडर और इस ग्रूप के एक मातर आफिसर थे ने कहा कि लाइव गोरी बारी में जाना team के लिए safe नहीं होगा पर लांस नाइक मोस्वामी ने फिर कहा अगर हम वहां नहीं पहुँचे तो हमेशा इस अफसोस में रह जाएंगे कि महरा सहब को बचाया जा सकता था ये बाते अभी चल ही रही थी कि खबर मिली कि खुर्मूर में उन तीन टर्रिस के पास P.K.M. मशीन गांस है ये मशीन गांस पारफुल होती हैं और कमांडोस के लिए इन लपंस का सामना करना नामुम्किन था साथ ही ये खबर मिली कि क्याप्टन महरा के स्क्वार्ट का समपर्क हेड़क्वार्टर से तूट चुका है इतना सुनते ही मेजर कुमार और लांस नायगोस्वामी की टीम ने अपनी गाड़ी घुमाई और चल पड़े खुर्मूर की ओर जब लांस नायगोस्वामी की टीम खुर्मूर में कांटेक्ट पॉइंट से 200 मीटर दूर थी लांस नाइगो स्वामी ने गाड़ी के एडलांस बंद करने के लिए का पर तब तक टर्रिस ने उन्हें स्पॉट कर लिया था टीम की तरफ ताबर तोड बुलिया चलने लगी और चारों कमांडोस गाड़ी से कूट कर जमीन पर रेंगते हुए आगे बढ़ने लगे लांस नाइगो स्वामी हमेशा की तरह आगे रहकर टीम को स्काउट कर रहे थे अब लांस नाइगो स्वामी और उनकी टीम टर्रिस से माग 30 मीटर दूर थी कमांडोस पेर के पीछे कवर लेकर बैठ गए दूसरे छोर पर उन टर्रिस से 10 मीटर दूर क्याप्टन महरा की टीम थी और कमांडोस की इन दोनों स्क्वार्ट्स को एक दूसरे की लोकेशन का पता नहीं लग पा रहा था क्योंकि अंधेरा बहुत ज़ादा था ऐसे में दोनों स्क्वार्ट्स का आपस में गोली बारी में घायल हो जाने का खत्रा था ऐसे में लांस नाइगो स्वामी रेंगते हुए मेजर कुमार के पास पहुँचे और उन्हें कहा कि आप फ्लेशलाइट से क्याप्टन महरा की टीम को हमारे लोकेशन का पता दीजिए मेजर कुमार ने फिर लांस नाइगो स्वामी को समझाने की नाकाम कोशिश की कि उनका कवर ब्लो हो जाएगा लांस नाइगो स्वामी ने कहा कि पेड हमें गोलियों से बचाएगा अब फ्लेशलाइट ब्लिंक करो जैसे ही फ्लेशलाइट जलाए गया, टेरिस ने उन फर मशीन गंच से हेवी फारिंग शुळ कर दी टेररेस्ट और लांसनाय गोस्वामी की टीम में डारेक्ट फारिंग शुब हो गई इसी बीच गोस्वामी ने एक टेररेस्ट को मार गिराया अब तक क्याप्टन महरा की टीम गी दूसरी तरफ से लांसनाय गोस्वामी की टीम तक पहुंच चुकी थी लांसनाइक गोस्वामी, क्याप्टन महरा को अपने कंदे के साहरे उस एरिया से बाहर निकाल कर ले गए तब तक बाकी दो टेलेस भी मारे जा चुके थे इस तरह इस मिशन का खात्मा हुआ बच्चन साहब की एक पड़ी फेमस मुवी है मुकदर का सिकंदर उस मुवी का फेमस टाइटल सौंग है जिंदगी तो बेवफा है एक तिम टुकराएगी मौत महबूबा है अपने संग लेकर जाएगी कुछ ऐसा ही अंदास था जीने में लांसनाइक मुहनाद गोस्वामी का हमेशा एक्शन के लिए तैयार अपने टीमेट्स की ढाल और हमेशा सबसे आगे बढ़ते टीम के लिए स्काउट बनना ये उनकी आदतों में शुमार था जब भी उनसे कहा जाता कि आप नए रिकूर्ट्स को मौका दें आगे बढ़कर स्काउटिंग का वो कहते आपको मुझसे बहतर कोई मिल जाएगा आप बेशक उसको स्काउट बना देना जब वो कोई उपरेशन में नहीं होते तो कंट्रोल रूम में बैट कर आने जाने वाले रेडियो मेसेज़ेस को सुना करते थे मानो अगले काउंटर इंसरजेंसी ओपरेशन का मौका तलाश रहे अभी पिछले ओपरेशन को खत्म हुए दो दिन ही हुए थे कि अगले ओपरेशन की घंटी बग गई तारीः 27 अगस्त पांच पाकिस्तानी टेर्रिस पूरी से क्रोस कर इंडियन टेरिटरी में दाखिल हुए पूरी सेक्टर किसी भी इनसान के लिए सबसे मुश्किल रास्तों में से है और यहां छुपने के लिए भी परयाब जगा है पांच टेर्रिस शमशाबरी रेंज काला पहार मांटेंस काजी नाग धर के बरफीले पहाड़ों को क्रोस कर कश्मीर की घाटियों में गुशे गुश्ते हिन का सामना इंडियन आर्मी की 35 राष्ट्रे राइफल से हो गया जिसमें एक टेर्रिस की मौत हो गई बाकी चार टेर्रिस पहाड़ियों और जंगलों का सहारा लेकर भाग निकलने में कामियाब रहे मुटभेड के तुरंट बाद 35 राष्ट्रे राइफल्स के कमांडिंग ऑफिसर ने ड्रोन से टेर्रिस को ट्रैक करने के ओर्डर्स दिये मार्क टू ड्रोन राध भर उन टेर्रिस को ट्रैक करती रही और फाइनली बारा मूला के तरफ जाते वे उन्हें देखा गया बारा मूला के पास पत्रीले चट्टानों से निकलते हुए उन चारों टेर्रिस ने वहां मौजूद गुफाओं में अपना कमांडो अपनी पोजिशन में बैठे हुए थे पर टेर्रिस का कोई अता पता नहीं था तभी टीम ने ये डेसाइड किया कि टेर्रिस को ये संदेश देना जरूरी है कि वो घिर गए हैं और बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं बचा दो रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेट्स गुफा में फायर किये गए ब्लास्ट होते ही दो टेर्रिस गुफा के बाहर निकले दो गोलिया चली दोनों गोली लांस नाइगो स्वामी की टार 21 राइफल से निकली थी दोनों टेर्रिस मरे गए जनरली ऐसे सिचुएशन्स में कोई भी कमांड ओलाग अबतार कई गोलियां फायर करता है ताकि टार्गेस मिस होने का चांसेज ना हो पर लांस नाइगो स्वामी को अपने स्कल्स का इतना भरोसा था कि उनके लिए दो गोलिया मतलब दो टेर्रिस अब अंदर गोफा में दो टेर्रिस बचे थे इंतजार करते करते सुबह हो गई लांस नाइगो स्वामी की अगवाई में चार लोगों की टीम गोफा के और खरीब पहुँची तभी बाकी तीन लोगो को लांस नाइगो स्वामी के बंदूग से गन शॉट सुनाई दिये लांस नाइगो स्वामी को एक टेर्रिस की टांग दिखी और उन्होंने गोली चला दी कुछ देर की लुका छुपी के बाद अचानक चीखते हुए गुफा में से एक टेर्रिस निकला उसको भी तुरंथी कमांडोज ने उसकी मंजिल पर पहुँचा दिया अब सिर्फ एक ही टेर्रिस बच गया था कुछ देर बाद लांस नाइगो स्वामी फिर आगे बढ़कर गुफा के पास पहुँचे और आवाज लगाई भाई जान अभी भी मौका है आप सरेंडर कर दो बाहर निकल जाओ किसके लिए मरने आये हो पांच दिनों के ट्रेकिंग और चुपने चुपाने के खेल के बाद पुषा तंकवादी के पास ना तो राशन बचा था और ना ही लड़ने की हिम्मत और होसला वो चुपचाप बाहर आया और उसने सरेंडर कर दिया इस तरह ये मिशन खत्म हुआ अभी आपरेशन लेडर पंजाल को खत्म हुए तीन दिन ही हुए थे कि फिर टीम को एक नए आपरेशन के लिए स्टैंडबाई पर रहने के ओर्डर मिले दो सेप्टेंबर का दिन था इस बार खबर ये थी कि छे गुस्पैटिये बॉडर फ्रॉस करके कुपवाड़ा के जंगलों से होते हुए इंडियन टेरिट्री में दाखिल हुए हैं क्यूंकि ये एरिया इस वज़े से एक बड़ी टीम को टास्क में लगाये गया 36 लोगों की एक कमांडो टीम कुपवाड़ा के जंगलों में दाखिल हुए उन्हें ये तो खबर थी कि टरॉरिस्ट आएंगे पर किस दिशा से आएंगे ये मालूम नहीं था टीम टुकडियों में बढ़कर उन्होंने जोर से आवाज लगाई और पूचा कौन है वहां जवाब में तावर तोड़ गोलियां चलने लगी हालत की थोड़ी देर बाद बारिश चालू हो गई और दोनों तरफ से बंदू के शांत पड़ गई अभी एक धमाका हुआ तर्वेस्ट ने ग्रेनिट लगा कर सब देख रहे थे हमेशा से लांस नाय गोस्वामी के लिए टेररिस को एलिमिनेट करने से एक और बड़ी चीज थी अपने साथियों को बचाना लांस नाय गोस्वामी और उनके बड़ी हवलदार महिंदर सिंग दोनों घायल कमांडों के पास पहुचे पर तुरं लांस नाय गोस्वामी जानते थे कि अगले कुछ सेकंड्स में उनके साथी को गोलियों से चली कर दिया जाएगा उसी सेकंड्स कवर फायर देते हुए लांस नाय गोस्वामी अपनी बंदूग से ताबर तोड गोलिया चलानी लगे इस गोली बारी में दो गोलिया लांसनाइक गोस्वामी के कमर में आ लगी एक गोली उनके शरीर को चीरती हुई निकली तो दूसरी गोली उनके शरीर में आ फसी लांसनाइक गोस्वामी को अद्बरी हालत में देख टेरिस उनकी तरफ बढ़ने लगे ऐसी स्थिती में भी लांसनाय गोस्वामी अपने कवर से निकले और दोनों टर्रिस्ट को मार गिराया लांसनाय गोस्वामी का खून बहुत बहच चुका था उन्होंने रेंग कर अपने साथी तक पहुँचने की कोशिश तो की मगर उनका शरीर ठक चुका था मौत से हर रोज आँख में चौनी खेलने वाला गोस्वामी आज ठक कर मौत की गोद में सो गया गोली बारी के कम होते ही महेंदर सिंग ने अपने कोहनियों पर रेंगते हुए लांसनाय गोस्वामी तक पहुँचने की कोशिश की वो पहुचे भी और उनकी बोडी को खीच कर पेड़ की ओड़ में ले गए महेंदर सिंग रात भर लांसनाय गोस्वामी का हाथ पकड़ पल्स मिलने का इंतिजार में बैठे रहे महेंदर सिंग को ये विश्वास नहीं हो रहा था कि स्पेशल फोर्सेस का सबसेज जावाज सिपाही आज गहरी नीद में सो चुका था मरनो प्रांग उन्हें अपनी वीरता और साहस के लिए सरवोच शांती कालीन सेना सम्मान अशोग चक्र से सम्मानित किया गया आजादी जिस आजादी को हम टेकन फर ग्रांटेड लेते हैं उस आजादी को सिया चीन के माइनस दस डिगरी टेमपरेचर में बैट कर बारा मूला के पहाड़ियों में चुपकर कश्मीर के जंगलों में कोई लांस नैगो स्वामी प्रोटेक्ट कर रहा है ये कुछ ऐसे पागल ही रोज हैं जिन्हें ना तो हम जानते हैं और शायद नहीं जानते हैं इनकी शान में मैं बस एक ही बात कहना चाहूँगा कि शहीदों की मजारों पर लगेंगे मेले हर बरस वतन पर मिटने वालों का यहीं बाकी निशा होगा on this note, the story teller signing out